दोस्तो आज आपको ये जानकर हैरानी होगी कि टीवी इंडस्टी के बड़े चहरे और बिग बोस 13 के विजे तरसिधा शुकला का निधन हो गया है ये बड़े दुखत की बात है क्योंकि 40 साल की उमर में ये वो एक्टर थे जिन्होंने टीवी इंडस्टी के साथ साथ बॉलिवुड में भी कई फिल्मों में काम करके अपनी एक अलग पहचान बनाई थी और दर्शकों से खुबसूर क्या बटोरी थी वो आज हमारे बीच नहीं रहे और ये सिफ हमारी फिलिंग नहीं बलकि सभी देश्वाश्यों की फिलिंग है और यहीं फिलिंग रखते हैं हमारे टीवी इंडस्टी और बल्लिवुड के कुछ स्टार्स जिन्होंने इनके निधन पर यही बास सोच कर अपना अपना रियक्शन दिया है जिनके रियक्शन को सुन कर आपके भी आँखोस यांस हुआ जाएंगे आज की इस वीडियो में हम आपको नहीं पांच स्टार्स से रूबरू कराने वाले हैं जिन्होंने सिदाशुकला के निधन पर अपना एमोशनल रियक्शन दिया है पारस पारस ने सिदाशुकला की डैट पर रियक्शन देते हुए कहा कि बिग बॉस के घर में चाहे हमारे बीच कितनी भी लड़ाई हो पर असल जिन्दगी में जाने से कुछ महीने पहले हम दोनों अच्छे दोस बन गए थे और उसके जाने का मुझे बहुत कम हुआ जिसे बया करने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है मैंने उससे जिन्दगी जीने के साथ साथ काफी कुछ सीखा है वो मेरा भाई जैसा था जिसके जाने के बाद में बेहत दुखी हूँ देवलीना भटा चार जी ने सिदाशुकला के जाने के बाद काफी दुखी है और उसी दुख को दिखाते हुए नों ने उनकी डैथ पर अपना रियक्शन देते हुए कहा में ये सुन कर सुन पर गई क्योंकि सिदाथ इतनी जल्दी हम सब को छोड़ कर चले गए भगवान करे तुम्हारी आत्मा को शान्ती दे मेरे दोस्त अभिनेती रश्मी देसाई रोते हुए और बिग बॉस में जब सिदाशुकला ने ने हग किया था और उन्हें याद करते हुए ने ने बोला ओ माई गॉड इस बात पर मुझे बिलीव नहीं हो रहा है कि सिदाशुकला हमें इतनी जल्दी छोड़ कर चले गए भगवान तुम्हारी आत्मा को शान्ती दे मेरे दोस्त सहनाजगिल अब नेक्स्ट हम आपको बताने वाले हैं अभिनेती सहनाजगिल के रियक्शन के बारे में जो सिदाशुकला की प्रेम का थी और जल्दी दोनों शादी करने वाले थे जब एक दम से इन्हें पता चला कि सिदाशुकला एक्सपायर हो गए हैं तो ये सुन कर वो फूट फूट कर रोने लगी और लाइप के अंदर इनका यही रियक्शन देखने को मिला आसिम रियाज इस लिस्ट में आकरी नंबर पर नाम आता है अभिनेता आसिम रियाज का जिन्होंने सिदाशुकला के जाने से काफी भावुक है और भावुक होते हुए इन्होंने अपना एक एमोशनल रियक्शन दिया है और अपने टूइट पर लिखा मैं निशब्द के कुछ वर्ट्स नहीं है और अल्ला जो है सिद्धर्द के आत्मा को शांती दे